हर मंजिल की एक पहचान होती है और हर सफ़र की एक कहानी। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा कार्यक्रम the Kanchan Negi show में, जिसका उद्देश्य है Uttarakhand की कला, संस्कृति, साहित्य, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यटन, इतिहास के साथ साथ प्रख्यात शख्सियतों को आप सभी से रूबरू कराने का। और आज की कड़ी में हम आपको लेकर आए हैं लच्छीवाला। दर्शकों, Dehradun के आसपास अगर आप सुंदर प्राकृतिक माहौल के बीच में कोई बेस्ट डेस्टिनेशन ढूंढ रहे हैं तो लच्छीवाला नेचर पार्क में आपको सब कुछ मिलेगा। ये पार्क कई मायनों में खास है जो पर्यटकों को अपनी ओर खींच लाता है। ऐसे में लच्छीवाला नेचर पार्क की लोकप्रियता होने के पीछे क्या वजह है और नेचर पार्क में मौजूद म्यूजियम, वाटर पार्क समेत अन्य आकर्षण के केंद्र किस तरह से लोगों को लुभा रहे हैं, आइए देखते हैं। दर्शकों, लच्छीवाला पिकनिक स्पॉट के रूप में पहले से पहचान रखता है, लेकिन अब इसे नेचर पार्क के तौर पर विकसित किया गया है। लच्छीवाला में स्नानघर और कुंड सुसवा नदी के छोटे छोटे निकास द्वार हैं। नदी का उद्गम आसन के निकट स्रोत से होता है, जो Dehradun रोड पर असरौरी के पूर्व की ओर बहती है। गर्मियों के दौरान यहाँ के पूल हर किसी को शांत और आरामदायक समय प्रदान करते हैं। यही नहीं दर्शकों, लच्छीवाला नेचर पार्क में टूरिस्ट कुदरत की खूबसूरती का लुत्फ उठाते हैं। नेचर पार्क में धरोहर नाम का म्यूजियम तैयार किया गया है, जहां Uttarakhand के इतिहास को संजोया गया है।
लच्छीवाला वाटर पार्क में पहले केवल पर्यटक गर्मियों में नहाने के इरादे से ही आते थे, वहीं अब इसके नए स्वरूप में आने के बाद से 12 महीने यहाँ पर्यटक आते रहते हैं। इस पार्क में न केवल Uttarakhand के टूरिस्ट आ रहे हैं, बल्कि दूसरे राज्यों से भी लोग Uttarakhand की संस्कृति को देखने और प्राकृतिक सौंदर्य को देखने यहाँ पहुँचते हैं। म्यूजियम में Uttarakhand के दुर्लभ फुटेजेस भी रखे गए हैं। 100 से ज़्यादा प्रकार की दालें, Uttarakhand की संस्कृति से जुड़ी पारंपरिक पोशाक को भी यहाँ पर संजो कर रखा गया है।
दर्शकों, लच्छीवाला से थोड़ी ही दूर पर स्थित है योग नगरी ऋषिकेश। योग नगरी ऋषिकेश एक पावन तीर्थ स्थल है। यहाँ कई सारे प्राचीन मंदिर और घाट स्थापित हैं। ऋषिकेश का प्रसिद्ध स्थल लक्ष्मण झूला भी काफी प्रख्यात है। लगभग 1120 वर्ग किलोमीटर है। लक्ष्मण झूला के स्थापना की यदि बात करें तो लक्ष्मण झूला का निर्माण ब्रिटिश सरकार द्वारा किया गया था।
देखना ना भूलें Dehradun के प्रसिद्ध पर्यटक स्थल लच्छीवाला नेचर पार्क के बारे में the Kanchan Negi show में शनिवार 18 नवंबर 2023 को रात 9 बजे सिर्फ दूरदर्शन Uttarakhand पर।